तो दोस्तों बात करते हैं Indian railway finance corp limited के बारे में। नीचे किसी ने कमेंट किया था तो जाना चाहते हैं मेरा इसके ऊपर रिव्यू, तो देख लेते हैं दोस्तों IRFCC की लेटेस्ट खबर, latest news and IRFCC latest target, right. Target क्या रहेंगे फ्यूचर में वो देख लेते हैं। बेसिकली दोस्तों स्टॉक अभी अभी लिस्ट, लिस्ट हुआ है, राइट, न्यू आईपीओ लॉन्च हुआ था इसका। तो अगर हम चार्ट के माध्यम से आपको दिखाता हूँ तो स्टॉक काफ़ी डिप गया था, डिप मतलब एक डिप लगाया इसने, तो ये डिप आपका एक बाय बना है। आपको क्या याद होगा एसबीआई कार्ड का जो आईपीओ आया था उसने भी एक डिप लगाया था और डिप लगाने के बाद स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है। तो डेफिनेटली अगर आप में इसमें स्टॉप लॉस लगाना है तो ये जो डिप आया है ये आपका स्टॉप लॉस लेके आप इसमें बाय करके चल सकते हो। और ये स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है। इसके रीज़न दोस्तों ये है, जो हमारा अभी बजट आया था, बजट में रेलवे सेक्टर के लिए काफ़ी अच्छे आ, बोल सकते हैं कि प्लान है, 2030 तक का प्लान है कि रेलवे को कुछ अच्छा करना है, राइट। तो डेफिनेटली ये जो स्टॉक है रेलवे का IRFCC, डेफिनेटली इसको बूस्ट मिल सकता है। तो भाई अभी जो पच्चीस रुपये चल रहा है काफ़ी सस्ते में मेरे ख्याल से आपको मिल रहा है स्टॉक अभी, क्योंकि प्रॉफिट के हिसाब से कंपनी काफ़ी अच्छी है और मार्केट कैप के हिसाब से भी काफ़ी अच्छी स्टॉक ये है। तीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। अभी आपको थोड़ा इसके पी एंड एल का भी दिखा, एक थोड़ा ओवरव्यू दे दूंगा, समरी क्या है, राइट। और इसलिए मैं कह रहा हूँ डेफिनेटली मुझे लगता है स्टॉक मल्टी बैगर स्टॉक हो सकता है, बट आप ब्लाइंडली फॉलो मत किए करना। आप क्या करना, जो डिप आया है, ठीक है, ये डिप हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। ये डिप जो है आप एक बार देख लो, चौबीस रुपये का स्टॉप लॉस, मतलब आप लगा के चलिए कि अगर आप स्टॉप लॉस लगाओगे इसमें तो आप बाईस रुपये का स्टॉप लॉस लगाओ क्लोजिंग बेसिस में। अगर स्टॉक बाईस रुपये के नीचे चले जाता है तो आप इससे एग्जिट कर सकते हो, ठीक है। बाकी इसको आप होल्ड करो जब तक स्टॉक बाईस रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है, ठीक है, बाईस रुपये के ऊपर सपोर्ट ले रहा है, तब तक आप इसको होल्ड कर सकते हो। बाकी लंबा इसका चार्ट मेरे पास नहीं है तो चार्ट के माध्यम से ज़्यादा बतलाने के इसमें नहीं है। एक बार थोड़ा सा फंडामेंटल देख लेते हैं कि क्या है कंपनी में, क्या है, क्या हो सकता है। साथ में अगर आप न्यूज़ देखते हो दोस्तों, हाल फिलहाल की न्यूज़ क्या है, एक कल एक न्यूज़ आई थी, इसी वजह से स्टॉक आज आपका पाँच परसेंट ऊपर है। न्यूज़ का इम्पैक्ट पड़ा है दोस्तों, देख सकते हो ये न्यूज़ थी। जो IRFCC है ये प्लान कर रहे हैं two billion dollar via fund, ठीक है। तो ये रेज मनी रेज कर रहे हैं बॉन्ड के थ्रू, तो उसकी वजह से ये स्टॉक आज आपका फाइव परसेंट के आसपास ऊपर था। तो एक अच्छी खबर है स्टॉक के लिए, राइट। इसलिए इसमें आज अच्छी आज की बाइंग देखी गई है। अगर देखा जाए इसका डिलीवरी परसेंटेज, तो एक बार डिलीवरी परसेंटेज आपको दिखा देता हूँ क्या रहा। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने यहाँ आपका खोला हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए आज स्टॉक में पूरे के पूरे बाइंग है, ठीक है। मतलब टोटल जो बाई है देख सकते हो, एक भी इसमें सेलर एक्टिवेट नहीं है, राइट। तो एक अच्छी बात है कि दोस्तों बायर इसमें एक्टिवेट है, ठीक है। अगर आप देखोगे इसके डिलीवरी परसेंटेज आज क्या रहा, तो हम इसमें क्लिक करते हैं तो हमें क्या मिलता है देखने के, दोस्तों देख सकते हो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई है इसमें आज के दिन वो हुई है आठ करोड़ चौरासी लाख छियासी हज़ार उनतीस के आसपास। और जो डिलीवरी इसमें उठाया गया, माल उठाया गया, ऑलमोस्ट उनतालीस परसेंट के आसपास माल उठाया गया। मतलब बोल सकते हो दोस्तों ऑलमोस्ट चौंतीस साढ़े तीन करोड़ के आसपास क्वांटिटी इसमें किसी ने, किसी के द्वारा उठाई गई है। साढ़े तीन करोड़, काफ़ी बड़ा नंबर है दोस्तों, साढ़े तीन करोड़ क्वांटिटी किसी ने उठाई है स्टॉक की, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकती हो। आप देख सकते हो करंटली स्टॉक अपना हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, क्योंकि आपको पता है चार्ट इसका है नहीं और लो है इसका तेईस रुपये। तो जैसे मैंने आपको बताया ना, आप क्या करें, आप हाई के आसपास बाई करें और लो आपका जो इसका लो है इसके आसपास अपना स्टॉप लॉस लगा के आप उसमें बाई कर सकते हो। स्टॉप लॉस आपका रहना चाहिए बाईस रुपये कम से कम, ठीक है। ऐसा ही नहीं कि आप cost to cost stop loss लगा दो, जो उसका लो है ऑल टाइम उसके आसपास नहीं लगाना है, उसके नीचे लगाओ एक दो रुपये नीचे, ताकि अगर स्टॉक नीचे भी गिरता है, अगर गलती से भी किसी का स्टॉप लॉस हंट करने नीचे आता है तो आप बच जाओ, बाईस रुपये का स्टॉप लॉस लगाओ क्लोजिंग बेसिस में, और स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हो। क्यों, उसका रीजन अभी आपको दिखा देता हूँ क्यों स्टॉक को क्यों बाय करना चाहिए। दोस्तों देख सकते हो I R C T का आई आई दोस्तों आप देख सकते हो ये I R C C C T C का मैंने मार्केट कैप खोल रखा है, चौबीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। और जिसकी मैं बात कर रहा हूँ स्टॉक की IRFC, इसका अगर आप मार्केट कैप देखोगे दोस्तों तो इसका मार्केट कैप उसके कंपैरिजन में काफ़ी बड़ा है, तैंतीस हज़ार करोड़। और IRCTC का जो अभी स्टॉक की वैल्यू है आपको पता ही है, ऑलमोस्ट चौदह सौ के आसपास ट्रेड करता है, और ये आपका अपना ये भी ट्रेड कर रहा है मात्र पच्चीस रुपये में। तो दोस्तों देख सकते हो कितना फ़र्क है, राइट। तो डेफिनेटली भैया इसको आप रडार में रखो, एक ही रीज़न हो सकता है इसको बाय करने का। दूसरा रीज़न आपको मैं दिखा देता हूँ, उसका दूसरा रीज़न दोस्तों क्या है। दोस्तों उसका जो फेस वैल्यू है वो दस रुपये के आसपास है, और जो लोग सोच रहे हैं कि आपको अच्छा कोई ऐसी कंपनी ढूंढ रहे हैं जो आपको अच्छा डिविडेंड दे, तो भाई ये वो स्टॉक हो सकता है, ठीक है, क्योंकि इसका जो फेस वैल्यू दस रुपये के आसपास है, जो भी ये डिविडेंड पे करेगा इस बार वो आपको एक अच्छा एक अच्छा डिविडेंड मिल सकता है, क्योंकि दस रुपये फेस वैल्यू है इसकी, ठीक है। तो ध्यान रखो उसको, अगर आपको डिविडेंड खाना है तो ये स्टॉक आपके लिए हो सकता है। और दोस्तों देख सकते हो कि जिसमें लिखा हुआ क्लियर कि स्टॉक अपने बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रहा है, तो डेफिनेटली इस स्टॉक को रडार में रखो, ये आपको एक अच्छा देके जा सकता है इधर से भी। दोस्तों आपको स्क्रीन में इसके दिख रहे होंगे प्रॉफिट मार्च दो हज़ार सोलह, मार्च दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, पाँच साल के प्रॉफिट आप देख लेते देख लेते कि क्या इसमें आपको दिखता है और मुझे क्या दिखता है। दोस्तों आप देख सकते हो कि सेल्स जो आपको दिख रही है, लगातार सेल्स में ग्रोथ नज़र आ रही है इसके IRFCC के, ठीक है। तो डेफिनेटली आप रडार में रख सकते हो, सेल्स में एक अच्छी खासी ग्रोथ नज़र आ रही है। और दोस्तों देखिए एक्सपेंसेस कितने कम है इसके, एक्सपेंसिव नाम आता है एक्सपेंसिव। दोस्तों ऐसी कोई कंपनी आपको मिल सकती है जिनकी सेल्स पचहत्तर सौ करोड़ के आसपास की हो और जो उनका एक्सपेंसेस रेशियो है देखो अड़तीस रुपये अड़तीस करोड़ के आसपास है, मतलब पूरा का पूरा मार्जिन ही मार्जिन है। आप देख सकते हो ऑपरेटिंग मार्जिन कितना है, आप खुद देखिए ऑपरेटिंग मार्जिन कितना है, आप खुद देखिए दोस्तों, ये तो स्टॉक काफ़ी अच्छा है यार। ऑपरेटिंग मार्जिन देखिए दोस्तों हज़ार करोड़ों में है, और अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखोगे दोस्तों तो ninety nine percent, hundred percent, hundred percent. दोस्तों काफ़ी अच्छा स्टॉक है, डेफिनेटली इसको रडार में रखो भाई, ये आपको अच्छा प्रॉफिट देके जा सकता है। और दोस्तों देखिए नेट प्रॉफिट में कितनी अच्छी ग्रोथ नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट देखिए दोस्तों लगातार अच्छी ग्रोथ आ रही है, लास्ट ईयर का जो प्रॉफिट है छत्तीस सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है। दोस्तों डेफिनेटली राय में रखो यार स्टॉक को भाई, और कुछ करो ना करो स्टॉक को रडार में रखो, आपको एक अच्छी खासी रिटर्न देके जाएगा, मार्क my word, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रखो। Indian railway finance corporation limited, short form है I R F C C, going to be multibagger stock. बस आप क्या करो, बाईस रुपये के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगाओ, बाईस रुपये के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगाओ और उसको होल्ड करो, ठीक है भाई। इसके टारगेट काफ़ी बड़े हो सकते हैं, ठीक है। अभी थोड़ा इसको एक दो महीने का चार्ट बनने दो, उसके बाद इसका जो नया अपडेट होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो भाई आप इस स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। बाईस रुपये के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगाओ और इसको होल्ड करो, ठीक है, होल्ड करो, डेफिनेटली आपको अच्छे टारगेट दिखा सकता है। जिस हिसाब से इसका मार्केट कैप है काफ़ी सस्ते में अभी आपको मिल रहा है ये, ठीक है। इसके टारगेट आपको काफ़ी बड़े हो सकते हैं, क्या पता आपको ये तीन डिजिट में भी मिल जाए, ठीक है। अब तीन डिजिट का मतलब समझ रहे हो ना कितना टारगेट हो सकता है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को होल्ड करो।